सो नमस्कार दोस्तों, मैं हूं शुभम और आज की इस वीडियो में आपको दिखाऊंगा कि एग्रीगेट का Impact Value हम कैसे टेस्ट करते हैं। यहाँ पे सारे स्टेप बाय स्टेप हमको डिफरेंट टाइप के वेट्स निकालने हैं, ठीक है। तो ये सारे वेट्स हमको कैसे मिलेंगे, अभी आप वीडियो को अंत तक देखिए, सारी चीज़ें आप समझ जाओगे। आप इस वीडियो को देखने के बाद आप सीख जाओगे कि एग्रीगेट का Impact Value हम कैसे निकालते हैं, ठीक है। तो दोस्तों यहाँ पे हमारे पास कुछ इक्विपमेंट हैं जो हमको चाहिए। सबसे पहले हमको एक वे बैलेंस चाहिए, ठीक है। इसके अलावा हमारे पास सीव जो होनी चाहिए, देखिए two point three six M M की होनी चाहिए और ट्वेल्व पॉइंट फाइव एम एम की होनी चाहिए, टेन एम एम की सीव चाहिए, ठीक है। इसके अलावा ट्रे चाहिए हमको कुछ, ठीक है। ये हमारे दो तरह के मोल्ड होते हैं, छोटा वाला मोल्ड है ये, बड़ा वाला मोल्ड है, ठीक है। ये Impact Value में दोनों यूज़ होता है, ठीक है। और इसके अलावा हमारे पास ये है Impact Value की मशीन। तो दोस्तों यहाँ पे हम इस टेस्ट को स्टार्ट कैसे करते हैं, सबसे पहले हम 20 एम एम कुछ एग्रीगेट्स ले लेते हैं, ठीक है। हमारी ऊपर जो सीव रहती है वो 12.5 एम एम वाली सीव रहती है, उसके नीचे 10 एम एम वाली रहती है, उसके नीचे हमारा पेन रहता है, ठीक है। पेन लगा लीजिए या फिर नॉर्मली आप ट्रे रख लीजिए। तो यहाँ पे हमने ये 20 एम एम एग्रीगेट्स ले लिया है और इसे हम शेक करेंगे और इसके अंदर जो भी टेन एम एम पे रुक जाएगा उस एग्रीगेट को लेकर के हम इस, इस कप में भरेंगे, ठीक है। इस कप में भरेंगे तीन लेयर में और पच्चीस बार टैम्प करेंगे। तो पहले हम इतना कर लेते हैं, उसके बाद आपको दिखाते हैं, ठीक है। सो दोस्तों काफ़ी देर सेक करने के बाद यहाँ पे हमारे ट्वेल्व पॉइंट फाइव एम एम के ऊपर देखिए इतना वेट रुका हुआ है, इसकी हमको ज़रूरत नहीं है तो इसे हम हटा देंगे। तो यहाँ देख सकते हो दोस्तों कुछ इतने एग्रीगेट जो हैं हमारे इसके ऊपर रोटेंड हुए हैं, ठीक है। ये टेन एम एम की सीव है। अब इस एग्रीगेट्स को हम इस, इस मोल्ड में भरेंगे। मोल्ड में भरने से पहले हम पहले इसका इम्पटी वेट कर लेंगे, ठीक है। तो सबसे पहले ये हमारा एग्रीगेट है, इसको हम पहले एम्पटी वेट कर लेते हैं इसका, ठीक है। मतलब खाली इसका कितना वजन है, तो सात सौ एक ग्राम है बेसिकली। तो इसे हम लिख लेते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे हम आते हैं अपनी कॉपी पे लिख लेते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे ये देख सकते हो इम्पटी सिलेंडर कप वेट, ठीक है। इम्पटी सिलेंड्रिकल कप वेट कितना है हमारा, सात सौ एक gram. Weight of cup plus aggregate का जो भी वेट है, ठीक है, वो हमको यहाँ लिखना है। तो चलिए हम निकाल लेते हैं। सबसे पहले हम इसे जो भी हमने मोल्ड को, खाली मोल्ड को वेट किया है, इसको हम तीन लेयर में भरते हैं। सो ये हमारा एग्रीगेट है, हम इसे तीन लेयर में भरेंगे। सो दोस्तों यहाँ पे हमने पहली लेयर अपनी डाल ली है इसके अंदर। अभी इसे हम पच्चीस बार टैम्प करेंगे। सो दोस्तों यहाँ पे अब हम दूसरी लेयर डालेंगे और उसे हम ट्वेंटी फाइव टाइम टैम्प, टैम्प करेंगे। तो ये हमने सेकेंड लेयर डाल ली और इसे हम टैम्प करेंगे पच्चीस बार।
तो दोस्तों ये सेकेंड लेयर की टैम्पिंग कंप्लीट हो गई है, ठीक है। वीडियो थोड़ी सी स्किप कर दी थी मैंने। अब ये लास्ट लेयर हम डालेंगे, इसे फुल करेंगे, पूरा फुल। इसे भी हम आखिरी लेयर को भी 25 बार टैम्प करेंगे, जैसा आप लोग देख सकते हो, ठीक है। सो दोस्तों तीनों लेयर को भरने के बाद हम इसे रोल करेंगे। कैसे रोल करना है मैं आपको दिखाता हूँ। तो दोस्तों कुछ इस तरह से आपको रोल करना है, ठीक है। धीरे धीरे इसको एकदम लेयर में करना है, एक लेयर में। अगर गिट्टी हम आपकी ज़्यादा हो रही है तो आपको उसे गिरा देना है बाहर, ठीक है। यहाँ पे हमारी देखिए कुछ गिट्टी यहाँ पे ज़्यादा हो रही है, तो इसे हम बेसिकली बाहर कर देंगे, ठीक है। ये हमारी गिट्टी बाहर हो जाएगी। अभी देखिए जितने हैं हमारी पूरी तरीके से ईजिली घूमनी चाहिए आपकी, ठीक है, ठीक है। अभी देखिए एकदम प्लेन हो गई है, ठीक है। देख लिया आप लोगों ने। अब हम क्या करेंगे, इसका हम वेट करेंगे विथ मोल्ड, ठीक है। तो अभी 701 ग्राम था हमारा इम्पटी वेट, अब मोल्ड के साथ देख सकते हैं कितना वेट होता है, ठीक है। तो इसे हम ले लेते हैं और इसे हम डायरेक्टली वे मशीन पे रखेंगे। तो यहाँ देख सकते हो कितना आया, 1023 ग्राम, ठीक है। तो 1023 ग्राम हमारा एग्रीगेट का वेट आया है, तो इसे हम लिख लेते हैं। एग्रीगेट प्लस मोल्ड का वेट है ये, ठीक है। तो ये हम लिख देते हैं 1023 ग्राम, ओके। अब दोस्तों यहाँ पे देख सकते हो आप लिखा है वेट ऑफ एग्रीगेट ओनली। तो एग्रीगेट का अगर हमको वेट निकालना है तो इससे हम एम्प्टी वेट निकाल दें तो आपको पता चल जाएगा, ठीक है। तो हम यहाँ पे हम इसको निकाल के आपको दिखाते हैं। सो दोस्तों कैसे निकालेंगे यहाँ पे हम वेट ऑफ एग्रीगेट, ठीक है, कैसे निकालेंगे, तो यहाँ पे हम इससे ये माइनस कर देंगे। तो यहाँ पे हम करते हैं one zero two three minus seven hundred one, ठीक है, ये हमने लिखा और ओके किया, 322 ग्राम, ठीक है। तो 322 ग्राम यहाँ पे हम निकाल के लिख लेते हैं, ठीक है। अब हमको एक और weight of aggregate passing through 2.36 mm, ठीक है, इस वाला, ये वाला वेट चाहिए, तो ये कैसे निकलेगा अभी हम आपको दिखाएंगे, ठीक है। तो अभी हमारे तीन स्टेप वाले निकल चुके हैं, तीन हमारा गिवन डेटा निकल चुका, चौथा हमको निकालना है, उसके बाद से हमारा काम हो जाएगा, ठीक है। तो चलिए निकालते हैं। सो दोस्तों यहाँ पे आप लोगों ने देखा ये हमने एग्रीगेट का वेट कर लिया था छोटे वाले मोल्ड में, ठीक है। अब इस पूरे एग्रीगेट को हम बड़े वाले मोल्ड में एक बार में ही डाल देंगे, ठीक है। तो यहाँ पे सो दोस्तों इसको हम उठा करके इसके अंदर सिंपली डाल देते हैं। यहाँ पे हमने डाल दिया इसे। अब इसे हम 25 बार टैम्प कर लेंगे, ठीक है।
सो दोस्तों यहाँ पे हमने 25 बार टैम्प कर लिया है। अब इस मोल्ड को उठा करके हम सिंपली उसमें ले जाएंगे, हमारा जो भी ए आई वी ऑपरेटस है इसके नीचे वहाँ पे प्लेस करेंगे। तो हम इसे उठा लेते हैं। सो दोस्तों अभी आप लोग देख सकते हो यहाँ पे हमने ए आई वी ऑपरेटस पे इसे फिक्स कर दिया है बेसिकली, ठीक है, अभी आप लोग देख सकते हो। और दोस्तों अब इस पे हम ब्लोज देने जा रहे हैं, हम पंद्रह बार इस पे ब्लोज देंगे, ठीक है, एक सेकंड पर ब्लोज, ठीक है। तो इसके लिए सबसे पहले हमारे पास ये निब होती है, हम इसको हल्का सा पहले उठाएंगे। तो ये हमने उठा लिया, इसके बाद हम इसे उठाएं, निकाल लिया है मैंने ये पिन को। सो दोस्तों यहाँ पे हम कॉन्टीन्यूसली पंद्रह बार ब्लोज देने जा रहे हैं। तो चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं। झटके से उठाओ, एक, ठीक है, अगला ब्लो, दो, ठीक है, जल्दी जल्दी, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ, दस, ग्यारह, बारह, तेरह, चौदह। अब धीरे से उठाओ उसको, बस आराम से। अब इसे हम पिन को लॉक कर देंगे बेसिकली, ये हमारा लॉक हो गया। अब हम इसे छोड़ देंगे, धीरे से हम अपना एग्रीगेट निकाल लेंगे। तो उसको निकाल लो बाहर, ठीक है। अब इस एग्रीगेट को यहाँ पे देख सकते हो क्या हाल है एग्रीगेट का पंद्रह ब्लोज के बाद। अब दोस्तों इस एग्रीगेट को हम 2.36 mm सीव से पास करेंगे, उसके बाद देखते हैं कितना पासिंग होता है। सो दोस्तों यहाँ पे जो हमारा एग्रीगेट है आफ्टर ब्लोज हम इसे हम 2.36 mm की सीव से पास करके देखेंगे। इससे जितना पास हो जाएगा उसका हम वेट करेंगे और उसे हम लिख लेंगे। तो चलिए दोस्तों ये करके दिखाते हैं आपको। बाद सो दोस्तों काफ़ी देर इसको सेक करने के बाद यहाँ पे देख सकते हो इतना जो एग्रीगेट का जो भी बुरादा है आप कह सकते हो यहाँ पे गिरा है, ठीक है। इसका हम वेट कर लेंगे कि ये कितना बुरादा है, ठीक है। तो यहाँ पे हमारी वे मशीन है, हमने इस पर ट्रे रख करके इनेमल ट्रे रख करके जीरो कर लिया है। अब इसके अंदर हम जो जो भी हमारा एग्रीगेट का चूरा है वो यहाँ पे हम कर लेते हैं इसका वजन, ठीक है। तो ये देख सकते हो दोस्तों यहाँ पे इकतालीस ग्राम आया है, ठीक है, टोटल हमारा। तो इसे हम लिख लेते हैं। सो दोस्तों यहाँ पर जो हमारा weight of aggregate passing through 2.36 mm, ये जो हमारा वेट आया डब्ल्यू फोर वो आया है इकतालीस ग्राम, ठीक है। तो इकतालीस ग्राम हम लिख लेंगे इसको, ठीक है। इसके अलावा ये फार्मूला है हमारा, ठीक है। तो इसको हम फार्मूला क्या है, W four upon W three, W four ये है, डब्ल्यू थ्री ये है, ठीक है। तो हम यहाँ पे लिख लेते हैं इकतालीस बटे तीन सौ बाईस गुणे सौ, ठीक है। तो इसे हम कैलकुलेट करते हैं जल्दी से, आपको दिखा देते हैं। तो यहाँ पे हमारा इकतालीस, ठीक है, भागा तीन सौ बाईस, ठीक है, गुणे सौ, ठीक है। तो हमारा देखिए twelve point seven three percent आया है, ठीक है। एग्रीगेट का देखिए Impact Value हमारा इतना आ गया। तो ये देख सकते हो दोस्तों twelve point seven three percent हमारा ये एग्रीगेट का Impact Value आया है,
12.73%। तो इसे बेसिकली I S code से हम मैच करते हैं। तो यहाँ पे देखिए जो 10% से अगर ये कम आता तो इसको हम एक्स एक्सेप्शनली स्ट्रॉन्ग बोलते हैं, ठीक है। अगर ये 10 से 20% के बीच में आता है तो हम इसे स्ट्रॉन्ग बोलते हैं। तो अपना जो आया है वो 10 से 20 के बीच में आया है, तो ये जो हमारा केस है, ठीक है, Impact Value का, वो हमारा 12.73 है, तो ये हमारा स्ट्रॉन्ग में आ गया, ठीक है। तो ये बेसिकली हमारा स्ट्रॉन्ग में आ गया, मतलब ठीक है, इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है। ये हमारा 35% से अगर ज़्यादा होगा, अगर ये भी जो, जो भी हमारा Impact Value आएगा तो वो वीक होगा, ठीक है। हमारा बेसिकली ये जो टेस्ट होता है Impact Value, ये हम रोड टेस्ट में बेसिकली ज़्यादातर करते हैं, ठीक है। बाकी यहाँ पे अगर 20 से 30% आता है तो इसे सेटिस्फैक्ट्री फॉर रोड सरफेसिंग बोलते हैं, और अगर मोर देन 35% आता है तो वीक फॉर रोड सरफेसिंग बोलते हैं, ठीक है। अभी अपना स्ट्रॉन्ग में आया तो इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है, हम इसे यूज़ कर सकते हैं अपनी कंस्ट्रक्शन फील्ड में, ठीक है, बिल्डिंग में या कहीं और। कुछ इस तरह से हम एग्रीगेट का Impact Value निकालते हैं। आई होप ये वीडियो आपको काफ़ी ज़्यादा पसंद आई होगी। तो वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करना मत भूलना, चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना। मिलता हूँ आपको इसी तरह की एक नई वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, बाय बाय और जय हिंद।